देखो मेरे भाई, ब्रह्मचर्य आप किसी भी उम्र में करना स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन अगर आप 25 साल से कम कर रहे हो तो ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है, क्योंकि उसके बाद आपका जो आश्रम आता है गृहस्थ आश्रम, उसमें भी जाना ज़रूरी है। कहते हैं कि इंसान का जो शरीर है उसमें 35 साल तक वीर्य बहुत ही तेज़ी से बनता है, उसके बाद धीरे धीरे स्लो होने लगता है। तो अगर आप पैंतीस साल से पहले ब्रह्मचर्य फॉलो कर रहे हो तो मेरे भाई आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे, लेकिन अगर आप उसके बाद फॉलो करते हो तो आपको फ़ायदे तो मिलेंगे, उतने ही फ़ायदे मिलेंगे, लेकिन थोड़े टाइम बाद मिलेंगे, क्योंकि जो सीमन का प्रोडक्शन होता है बॉडी में वो फिर धीरे धीरे करके कम होने लगता है। लेकिन इसकी कोई भी एज नहीं है, आप किसी भी एज में ब्रह्मचर्य फॉलो कर सकते हो, क्योंकि जो हमारे ऋषि मुनि थे वो एक्चुअली शादी के बाद, गृहस्थ आश्रम के बाद भी जब वानप्रस्थ आश्रम में जाते थे तब वो ब्रह्मचर्य फॉलो करते थे। इनफैक्ट कुछ लोग ब्रह्मचर्य की प्रैक्टिस अपने गृहस्थ आश्रम में भी करते थे। और जो ऋषि मुनि के हिसाब से जो ब्रह्मचर्य के लिए एक आश्रम बनाया गया था वो था ज़ीरो से लेके पच्चीस साल की उम्र तक, मतलब पच्चीस साल तक की उम्र तक हर एक इंसान को ब्रह्मचर्य फॉलो करना ही था। बट आजकल का टाइम ऐसा है कि हम इस एज में ही बिगड़ जाते हैं और इसके बाद सुधरना चालू करते हैं। अगर आप पैंतीस साल से कम हो तो आप ब्रह्मचर्य फॉलो कर सकते हो, अगर आप उससे ज़्यादा हो तो भी आप कर सकते हो। बस फ़र्क इतना है कि फ़ायदे थोड़े से जल्दी मिलेंगे और थोड़े से लेट में मिलेंगे पैंतीस साल के बाद। ओके।